बड़े दुख के साथ कहना पड़ता है कि इस देश में अभी संविधान को संपूर्णता bjp के ओर से स्वीकार किया नहीं गया। और वो बार-बार आरएसएस, bjp एक तरफ, प्रधानमंत्री भी एक तरफ ये बात करते हैं कि संविधान कभी नहीं बदलेगा, दूसरी तरफ वो ये कहते हैं, उनके लोगों से कहलाते हैं कि संविधान बदलने के लिए टू थर्ड मेजॉरिटी होना चाहिए, इसीलिए आप टू थर्ड मेजॉरिटी दो, हम संविधान बदलेंगे। ये कोई मामूली आदमी नहीं बोला, ये कोई फ्रिंज, क्या बोलते हैं उसको, हाँ, फ्रिंज, फ्रिंज एलिमेंट नहीं है, ये तो bjp के नेता है, एमपीज हैं, आरएसएस संगठन है, ये पहले से बोलते आए हैं। आज फिर उन्होंने दोहराया, karnataka में दोहराया और दूसरे जगह भी वो दोहरा रहे हैं कि इसको संविधान को बदलना चाहिए, क्योंकि वो लोग हमेशा सोशल जस्टिस के खिलाफ है और संविधान में जो सेक्युलरिज्म शब्द आया है उसके खिलाफ है, और खास करके bjp और आरएसएस और आरएसएस प्रमुख नेता जो हमारे क्या नाम, मोहन भागवत जी, सॉरी मोहन भागवत जी, ये तो रिजर्वेशन के खिलाफ है। वो हमेशा यही बात करते हैं, कभी मेरिट की बात करते हैं, कभी संविधान बदलने की बात करते हैं, कभी रिजर्वेशन निकालने की बात करते हैं, और कोई कहीं प्रश्न आया कोई पूछे, नहीं अब तो नहीं, संविधान बदलेंगे, अब आगे देखेंगे। तो ये जो मानसिकता है, मैं, मैं ये कहूंगा, ये बड़ी एक बुरी मानसिकता है। इससे देश में हंगामा मचेगा अगर आप संविधान को बदलने की बात बार-बार अगर करते रहेंगे। एससी एसटी का रिजर्वेशन संविधान में तो दिया गया है, अब क्या बदलना चाहते हैं आप? ये सवाल आज पूरे देश के सामने है। और हमेशा ये कहते हैं अभी भी कि क्योंकि टू थर्ड मेजॉरिटी होना अगर किसी से, किसी के bjp के mp और वर्करों से और आरएसएस के लोगों के मुंह से जब निकलता है टू थर्ड मेजॉरिटी का, यही उद्देश्य होता है कि संविधान बदलने के लिए। इसीलिए बार-बार मोदी जी भी कहते हैं 400 पार। क्यों कहते हैं? अरे आप टू थर्ड मेजॉरिटी दे दो, हम संविधान बदलेंगे। लेकिन वो अपने मुंह से नहीं बोल रहे, किसी के मुंह से वो बुलवा रहे, बुला, बोलने लगा है। नहीं तो अगर मोदी जी के पास हिम्मत है, अरे ये तो रिजर्वेशन के खिलाफ है, सोशल जस्टिस के खिलाफ है, मेरा पार्टी का आदमी अगर कोई बोलेगा उसको पार्टी के बाहर निकालूंगा, अगर ये हिम्मत करे तभी लोगों को विश्वास होता है। एक तरफ तो तुम चुप बैठते हो, ये दूसरे तरफ संविधान की रक्षा हम करते हो ये कहते हैं। तो ये जो देश में चल रहा है और उसका मकसद भारी बहुमत लेने का, संविधान बदलने का ही उनका इरादा है।